नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की हमारी चर्चा है कि कई बार कुछ चीज़ें एक्सेस यानी कि अति होने पर हमारे जीवन में वो चीज़ें दुर्गति करना शुरू कर देती हैं। हमारे कई काम ऐसे हैं जो कि हमारे जीवन में एक्सेस होने पर, अब एक्सेस होने पर तो बहुत सारी बातें हैं, यानी कि कुछ चीज़ों की मात्रा जब बढ़ जाए तो वो प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। आप ज़्यादा सो तो आपका शरीर ख़राब है, आप ज़्यादा खाओ तो आपका हाजमा ख़राब है, आप ज़्यादा रो तो आपकी आंखों पे दिक्कत है, आप ज़्यादा प्यार करो किसी से तो दिक्कत है, आप कुछ भी ज़्यादा मात्रा में करो तो दिक्कत है। यानी कि किसी भी चीज़ की मात्रा अगर हम तयशुदा मात्रा से बढ़ा दें तो वो दिक्कत क्रिएट करना शुरू कर देती है, प्रॉब्लम्स लाना शुरू कर देती है। इसी तरीके से हमारी अगर हम दूध की बात करें तो दूध में अगर हम ज़्यादा मात्रा में मीठा डाल दें, यानी कि उसको अगर हम ज़्यादा मात्रा में देसी खंड डाल दें तो वो ख़राब हो जाता है, दूध फट जाता है। इसी तरीके से कहते हैं कि ज़्यादा प्यार हो किसी आपसी रिलेशन में तो वो भी ख़राब करता है। तो इसी तरीके से एक्सेस ऑफ एवरीथिंग, यानी कि कहावत है excess of everything is injurious to everyone. तो इस तरीके से हर एक चीज़ की अति जीवन में दुर्गति कराना शुरू कर देती है। और आज यही दुर्गति मैं आपको समझाने वाला हूं कि किस तरीके से ज़्यादा पूजा पाठ करने से शुरू हो जाती है। ज़्यादा पूजा पाठ पूजा पाठ करना किसी के लिए ख़राब नहीं है, प्रभु को याद करना हर एक की जिम्मेवारी है और हक भी है, कोई भी याद करे। पर आजकल के टाइम में आपने देखा होगा लोगों के घुटने ख़राब होते जा रहे हैं, लोगों के जॉइंट्स ख़राब होते जा रहे हैं, आपसी रिलेशंस कहीं से कटते जा रहे हैं। क्यों ये सब चीज़ें इंसान के जीवन में बढ़ती जा रही हैं? कारण आपने समझा नहीं, कारण आप जानते हुए भी आप अनजान बन रहे हो। क्यों ये कारण बन रहे हैं? क्यों हम उन चीज़ों को निगलेक्ट कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, और वही परेशानियां हमारे सोशल रिलेशंस को ख़राब कर रही हैं, हमारी ज़िम्मेवारियों से हमें भटका रही हैं। आपने देखा होगा कई लोग आजकल नी रिप्लेसमेंट कराते हैं, घुटने में कहीं प्रॉब्लम हो गई, कहीं जॉइंट्स में प्रॉब्लम हो गई, कहीं डॉक्टर बोलते हैं कि आपको अब गए आपके घुटने, अब आपके घुटनों का रिप्लेसमेंट होगा, यानी कि नी रिप्लेसमेंट होगा। कहीं जॉइंट्स आपके पेन करना शुरू कर देते हैं, कहीं आप अपने किसी ज़िम्मेवारियों से हटकर दूसरे ही चक्कर में पड़ जाते हो और spirituality की तरफ हो जाते हो। आप कहीं पर नाम ध्यान लेते हो, किसी गुरु का नाम ध्यान लेते हो, बाद में पता चला कि वो गुरु ऐसा निकला। आपकी औलाद की कहीं दिक्कतें परेशानियां शुरू हो जाती हैं। आपके जीवन में अच्छा होने की बजाय फिर भी बुरा होना शुरू हो जाता है। देखिए, मैं हर बार आपको ये समझा के जाता हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि इंसान को नहीं करनी चाहिए, पर फिर भी जाने अनजाने में इंसान करता है। <clears throat> अब हम आज बात करने वाले हैं केतु से संबंधित। केतु यानी कि पूजा पाठ, adhyatam, ध्यान, ये सब चीज़ें जो भी spirituality यानी कि हमारे पूजा पाठ से जुड़ी हुई हैं, हमारे पूजा पाठ से जुड़ी हुई है, उन्हीं सबसे ये केतु संबंध रखता है। केतु का काम क्या है? केतु है डिटैचमेंट, यानी कि आपको भौतिक दुनिया से अलग करके आध्यात्मिक दुनिया की तरफ जोड़ता है। पर यह adhyatam भी कभी-कभी खराब हो जाता है इंसान के जीवन में, यानी कि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग। अब यहाँ पर एवरीथिंग में spirituality यानी कि adhyatam आ जाता है। अब adhyatam यानी कि कई लोगों को आपने देखा होगा तीन तीन चार चार घंटे पूजा कर रहे हैं, चौकड़ी मार के बैठ रहे हैं, अब ये इतना सब कुछ कर रहे हैं, इतना सब कुछ करने के बाद सारा जोर आपके घुटनों पे पड़ रहा है। अब ये घुटनों पे पड़ रहा है, आपकी कमर पे पड़ रहा है, यानी कि आप कुछ नहीं कर रहे हो, सिर्फ चौकड़ी मार के बैठे हुए हो, पूजा पाठ कर रहे हो, ध्यान कर रहे हो, मंत्र जप कर रहे हो, इतना सब कुछ कर रहे हो, तो इतना सब कुछ करने के बाद आपके साथ तो प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। अब इंसान अपनी जिम्मेवारियों से कैसे करता जाता है, क्योंकि केतु का काम ही है इंसान को काटना और उन रिलेशन से काटना जो कि आपको भौतिक यानी कि जो आपके सामाजिक रिलेशन है उनसे काट कर आपको एक अलग ही दुनिया में लेकर जाता है। वो रिलेशंस आपकी संतान से हो सकते हैं, वो रिलेशंस आपके अपनों से हो सकते हैं, वो रिलेशन इनसे हो सकते हैं जो आपको सलाह देते हैं, आपके लिए अच्छा सुनते हैं, अच्छा सुनाते हैं, आपको कुछ ना कुछ गाइड करते हैं। जब ये प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है तो रिलेशन भी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब हो जाते हैं। अब जब आपके रिलेशन ही डिस्टर्ब हो गए तो आप ऑटोमेटिकली कट कर एक साइड में हो गए। अब साइड में हो गए तो इंसान कहता है कि इस दुनियादारी में कुछ रखा ही नहीं है, चलो प्रभु के पास जाएं। यानी कि प्रभु के पास जाएगा तो उसी के हमेशा दिन रात उसी के ही कान खाएगा। प्रभु ने आपको धरती पर भेजा है कुछ कर्म करने के लिए, आप कर्मों से भटक कर अपने धर्म में पड़ गए। यानी कि हर एक चीज़ की एक लिमिट होती है। ऊपर वाले ने आपको रोने के लिए नहीं भेजा, आपको रोते हुए पैदा किया ज़रूर है, पर बाद में हंसने और हंसाने के लिए भेजा है, कर्म करने के लिए भेजा है। तो केतु इंसान को भटका देता है, भटका देता है या जुड़ाव कर देता है। अगर जुड़ाव सही ढंग से करे तो इंसान का जीवन पार लग जाता है, इंसान के जीवन में कोई किसी प्रकार की दिक्कतें नहीं होती, जो वो काम करता है उसी से अच्छे फल प्राप्त करता है। जब केतु नेगेटिव हो, केतु नेगेटिव होने के कई सारे कारण हैं। चंद्र केतु का योग है, सूर्य शुक्र आपस में एक साथ हैं, केतु पहले घरों में है, बृहस्पति बाद के घरों में है, तब समझिए केतु नेगेटिव है। और ऐसे व्यक्ति ही नाम ध्यान के चक्कर में पड़ते हैं और बाद में उनको हासिल कुछ नहीं होता। ना तो वो नाम ध्यान को ही ढंग से आगे कैरी फॉरवर्ड कर पाते हैं, ना ही इंसान जीवन में कहीं से खुशियाँ पा पाता है, क्योंकि केतु दुख का कारण है। इंसान के जीवन में कुछ ना कुछ दुख लगे रहते हैं, चाहे वो अपने रिलेशन से हो, चाहे अपने खुद के शरीर से हो, चाहे किसी भी चीज़ों से हो, इंसान दुखी ही रहता है। और इन दुखों में यानी कि इंसान कहता है कि मैं दुखी हूँ और उतना ही ज़्यादा पूजा पाठ में पड़ता है, यानी कि एक तरह से दलदल में फंसता है। दलदल का मेन जो एक प्रिंसिपल है वो यही है कि इंसान जितना छटपटाएगा, जितना फड़फड़ाएगा दलदल में, उतना ही वो नीचे धंसता जाएगा। इंसान जान कर वो गलती करता है और एक्सेस यानी कि ज़्यादा अमाउंट में करता है। तभी कहावत है excess of everything is injurious to everything, यानी कि हर एक चीज़ के लिए ख़राब है। अति अति करवाए दुर्गति। तो इन दुर्गतियों से बचने के लिए सबसे पहले आप ये पहचान लो कि केतु आपको कहीं पर जीवन में परेशानी तो नहीं दे रहा, आपके जीवन में कहीं ऐसी दिक्कतें तो नहीं है जो केतु के लक्षणों से हों। आपकी औलाद की दुखी, औलाद के दुख, औलाद प्रगति ना करे, औलाद ना हो, आपके शरीर में कहीं पर joints pain हो, आपको पेशाब की कहीं पर दिक्कत हो, आपके जीवन में कहीं ना कहीं ऐसी घटनाएँ जो कि किसी की सलाह से दुर्घटनाओं का रूप ले चुकी हो। किसी ने आपको बोला, जैसे कि बाप को बोला कि आपकी औलाद बहुत निकम्मी है, एक काम करो इसको आप बेदखल कर दो, बेदखल कर दो अपनी जायदाद से। जैसे ही उसने ये सब कुछ किया, उसके बाद औलाद ने बाप के ऊपर ही हाथ उठा दिया। क्यों किया? क्योंकि आपके केतु खराब है और ऊपर से सलाह जो केतु मिली आपको वो भी खराब मिली। तो इस तरीके से वो रिलेशन सुधरने की बजाय, यानी कि औलाद सुधरने की बजाय और बिगड़ गई। यानी कि मधुमक्खी के छत्ते को जितना आप छेड़ोगे उतना ही मधुमक्खियाँ उड़ेंगी और आपके जीवन में डंक मारेंगी। वो डंक ही केतु है, यानी कि दर्द आपको हुआ, ये सब केतु है। केतु को पहचान लीजिए, पहले पहचान लीजिए कि दुख कितने हैं, दुख कितने हैं और उन्हीं दुखों के अनुसार अपने जीवन को ढाल लीजिए। अगर आप उस दलदल में फंसे तो दलदल में दबते जाओगे। केतु के दुखों को पहचानने का सबसे आसान जरिया अपना शरीर है। अगर कहीं पर दुख है, शरीर में दर्द है, लंबे समय तक है, तो केतु डिस्टर्ब है। औलाद नहीं हुई, औलाद होके मर गई, औलाद को कहीं पर दुख है, केतु डिस्टर्ब है। आपको बहुत ज़्यादा spirituality अच्छी लगती है, पर जैसे ही पूजा करते हो कोई प्रॉब्लम आती है, समझ लीजिए केतु डिस्टर्ब है। आपको एक अटैचमेंट नहीं है लोगों से, आपको प्यार नहीं है, आपको किसी भी चीज़ से प्यार नहीं हो रहा है, ये डिटैचमेंट है, तो ये केतु है, केतु नेगेटिव है। और अगर केतु अच्छा होगा तो इंसान को एक पॉजिटिव सोच देगा, बृहस्पति की सूझबूझ देके इंसान को उठाएगा। आप उठे नहीं, आप गिर रहे हो, तो केतु नेगेटिव है। अब केतु नेगेटिव है तो इसके उपाय भी करने ज़रूरी हैं। देखिए, केतु नेगेटिव है, अब ने-, नेगेटिव केतु कुंडली के अनुसार पता लग जाएगा, आपके लक्षणों से पता लग जाएगा, आपने कुंडली से देख लिया, लक्षणों से देख लिया। अब बात आती है केतु को शुभ कैसे किया जाए, उसकी अशुभता कैसे दूर की जाए। यहाँ पर बात आ जाती है केतु के अशुभ प्रभावों को दूर करने के लिए जतन क्या किए जाएं। वो होते हैं कुछ छोटे-छोटे उपाय। पहले तो आपने केतु को शुभ करना है। आंवले का पौधा कहीं धर्म स्थान में लगाएं, काली मिर्ची समय-समय पर धर्म स्थान में दान करते रहें और मछलियों को सात अनाज का आटा मिलता है मार्केट में, उसकी गोलियां बना के देते रहें। इससे क्या होगा, केतु पॉजिटिव होगा। और साथ ही साथ आपको अगर मान लीजिए कहीं से कुत्तों से कुछ लगाव हो जाए, कुत्तों को कुछ आप दे सकते हो तो, तो बढ़िया आपके लिए। और इसके साथ साथ घर में आप साउथ में या फिर वेस्ट में या नॉर्थ डायरेक्शन में आप तीन कुत्तों के स्टैचू जरूर रखिए जो कि पीतल से बने हो, काले सफ़ेद रंग के कुत्ते हों। अगर आप दूध को खट्टा लगा के यानी कि दही बनाते हो, दूध को फाड़ते हो या दूध का खोया बनाते हो तो घर में ये काम बिल्कुल मत करिए। चौकड़ी मारकर घर में बैठना, लंबे समय तक पूजा पाठ करना बंद करिए, लिमिट के अनुसार करिए। और साथ ही साथ sulemani hakeek जो कि काला सफ़ेद पत्थर होता है, इसको आप पीतल या सोने में बनवा के अपनी तर्जनी उंगली में पहनिए और इसको लगातार जितना लंबा आप हल्दी के पानी से धोते रहेंगे यानी कि साफ़ करते रहेंगे, उतना ही आपके केतु को बृहस्पति की मदद मिलती रहेगी। इससे केतु के दोष दूर होंगे। और इसके साथ साथ माथे, जुबान, नाभि पर आप केसर का तिलक लगाइए। जितना लगाएंगे उतना अच्छा रहेगा। कहीं पर आपको शरीर में दिक्कत है, मान लीजिए लोअर बैक से नीचे कहीं पर दिक्कत है, तो पैरों के अंगूठों में चांदी के दो छल्ले दोनों अंगूठों में पहन लीजिए। जेंट्स एक में भी पहन सकते हैं, लेफ्ट या राइट किसी में भी पहनिए, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट होंगे। और सबसे पहले कमियों को पहचानिए, उपाय तो बात की चीज़ है। अगर आप कमियों को पहचान लोगे, उन पे काम करना शुरू करोगे, जो चीज़ बढ़ती जा रही है उनको कम कर दोगे, लिमिट में ले आओगे, तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। सावधानी हटी दुर्घटना घटी, यानी कि आपकी सावधानी है लिमिट। अगर आपने वो लिमिट क्रॉस की तो आपके लिए हर चीज़ें अनक्रॉस हो जाएंगी और आपके जीवन पे क्रॉस ही लगेगा। तो इन चीज़ों को समझना ज़रूरी है। यानी कि एक भट्टी में अगर एक दाना भी पकाया जाता है तो उसको एक तयशुदा मात्रा में गर्मी दी जाती है, यानी कि कितना सेक दिया जाता है। अगर वो ज़्यादा देंगे तो दाना जल जाएगा, अगर लिमिट में रखेंगे तो आपका स्वाद और मज़े देने के काम आएगा। तो ज़िंदगी को मज़े की तरह लीजिए, किसी जुर्माने या फिर किसी तरह की सज़ा की तरह मत जिए और इसको खुशियों में जिए। खुशियाँ आपको लेकर आनी है, इन उपाय के ज़रिए लाइए। बाकी वीडियोस को शेयर करिए, जानकारियों को अपने पास रखिए, आजमाइए, किसी और को भी भेजिए। बाकी मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।